आइए आज की कक्षा में शब्द शक्ति का अध्ययन करेंगे। शब्द शक्ति का अर्थ, उसके प्रकार, उसका कार्य क्षेत्र, कहाँ तक उसका क्षेत्र होता है, आदि आदि को जानने का प्रयास करते हैं। शब्द शक्ति का अर्थ है कि जब हम आपस में बातचीत करते हैं, हमारे उच्चारण के तुरंत बाद मानस में उसका अर्थ व्यक्त हो जाता है। कौन सी वह शक्ति है जो हमारे उच्चारण के साथ ही मानस में उसके अर्थ को व्यक्त कर देती है? तो शब्द के उच्चारण के साथ ही जो मानस में अर्थ व्यक्त हो जाता है, उस अर्थ का बोध कराने वाली शक्ति शब्द शक्ति कहलाती है। यह मानना था कि शब्दों के अर्थ ईश्वर द्वारा निर्धारित किए गए हैं, लेकिन तर्क दीपिका में साफ साफ लिखा है कि मनुष्य द्वारा भी, मनुष्य की इच्छा से भी शब्दों के अर्थ निर्धारित होते हैं। तो ये शब्द शक्तियां तीन तरह की होती हैं, तीन प्रकार होते हैं शब्द शक्तियों के: अभिधा शब्द शक्ति, लक्षणा शब्द शक्ति और व्यंजना शब्द शक्ति। शब्द शक्तियों के आधार पर ही तीन तरह के शब्द होते हैं: वाचक शब्द, लक्षक शब्द और व्यंजक शब्द। तीन ही तरह के अर्थ होते हैं: वाच्यार्थ, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ। तो सबसे पहले हम आज चर्चा करते हैं, अध्ययन करते हैं अभिधा शब्द शक्ति की। अभिधा शब्द शक्ति उस शक्ति को कहते हैं जो किसी भी शब्द के मुख्य अर्थ, साक्षात सांकेतिक अर्थ या प्रसिद्ध अर्थ का बोध कराती है। दूसरा इसका चरण है या पक्ष है वाचक शब्द। तो अभिधा शब्द शक्ति जिस शब्द का अर्थ बोध हमें कराती है वह शब्द वाचक शब्द कहलाता है। और जिस अर्थ का बोध कराती है, किसी भी वाचक शब्द के अर्थ का बोध, जिस अर्थ का बोध अभिधा शब्द शक्ति कराती है वो मुख्यार्थ कहलाता है। दोबारा बताती हूँ कि अभिधा शब्द शक्ति के द्वारा जिस अर्थ का बोध हमें होता है वह मुख्य अर्थ कहलाता है। इसे साक्षात सांकेतिक अर्थ भी बोलते हैं और मुख्य अर्थ, वाच्यार्थ भी बोलते हैं। यानी कि तीन शब्दों से हम इसको जानते हैं: मुख्यार्थ, साक्षात सांकेतिक अर्थ और वाच्यार्थ। अब तीन चीजें हमें समझनी है। पहली, वाचक शब्द, दूसरी सॉरी पहली संकेतित ग्रह, संकेत ग्रहण, संकेत कहाँ कहाँ से हमें मिलते हैं, दूसरा वाचक शब्द और तीसरा अभिधा का क्षेत्र, कहाँ कहाँ तक, किस, कितने क्षेत्र में अभिधा शब्द शक्ति काम करती है। तो सबसे पहला है संकेत ग्रहण, यानी कि हम शब्दों, जिन शब्दों का अर्थ अभिधा से हमें मिलता है, अभिधा शब्द शक्ति से, उनका संकेत ग्रहण कहाँ से होता है। संकेत ग्रहण से मतलब, जैसे मैंने कहा ये पेन उठाओ, तो जो जिस चीज की तरफ मैंने इशारा किया उसे आप समझ जाते हैं ये पेन है। तो जितने भी मुख्य अर्थ हैं, प्रसिद्ध अर्थ हैं किसी भी चीज के, उनका ग्रहण हम कहाँ कहाँ से करते हैं, ये संकेत ग्रहण होता है। तो इसके पांच साधन माने जाते हैं मुख्य रूप से। सबसे पहला प्रत्यक्ष दर्शन, जैसे मैंने अभी बताया, ये पेन उठाओ, ये कुर्सी उधर ले जाओ, मेज पर पुस्तक रख दो, तो मेज, पुस्तक, पेन, ये सब जब संकेत से देखते हैं तो हम इसका अर्थ लगा लेते हैं कि ये मेज है, ये पुस्तक है, ये पेन है। शुरू में जब बच्चा इन चीजों को सीखता है तो घर पे सुन सुन के, देख के, चीजों को देख देख के सीखता है, समझता है उनके अर्थों को। छोटे बच्चे को नहीं पता पुस्तक क्या होती है, लेकिन जब बच्चे से बताया जाता है ये पुस्तक पकड़ाओ, तो बच्चा समझ जाता है कि ये पुस्तक कहलाती है। इस क्योंकि अब उसके बाद जब भी बच्चे के सामने पुस्तक शब्द लेंगे, बोलेंगे, उच्चारण करेंगे, पेन शब्द का उच्चारण करेंगे, मेज शब्द का उच्चारण करेंगे, तो उस बच्चे के मस्तिष्क में, मानस में एकदम आ जाएगा उसका अर्थ, पुस्तक वो होती है, मेज ये होती है। तो वो अभिधा से अर्थ माना जाता है और संकेत ग्रहण हुआ प्रत्यक्ष दर्शन से। दूसरा साधन होता है व्याकरण। व्याकरण में पढ़ना, क्रिया जानते हैं पढ़ना क्या होता है। पाठक, पाठ प्लस अक, यानी कि पढ़ने वाला। लेखक, लिखना प्लस अक, लेखक लिखने वाला। तो व्याकरण से भी हम दूसरा संकेत ग्रहण करते हैं। तीसरा होता है सादृश्य, उपमान, यानी कि एक समानता। किसी ने गाय देखी है, गाय को जानता है, लेकिन नील गाय उसने नहीं देखी, नील गाय को नहीं जानता, तो उसे हम समानता से सादृश्य, उपमान प्रस्तुत करके बता सकते हैं कि गाय की तरह का एक प्राणी, एक जीव, पशु होता है जिसका रंग थोड़ा नीला होता है, तो वो नील गाय होती है। तो उपमान के आधार पर भी कुछ चीजों के अभिधा से अर्थ बना लेते हैं, निकाल लेते हैं। चौथा होता है कोश। किसी भी शब्द को हम शब्दकोश से भी अर्थ निकालते हैं। शब्दकोश में एक चीज को हम जानते हैं, लेकिन कुछ उसी का पर्यायवाची शब्द होता है, दूसरी भाषा का हो या दूसरे बोली का हो, तो हम शब्दकोश में उसका अर्थ जानने के लिए उसे देख लेते हैं। शब्द के अर्थ, पूरे पूरे वाक्य के अर्थ या मुहावरों के, लोकोक्तियों के अर्थ। चौथा होता है हमारा कोश। पांचवा होता है आप्त वचन या प्रसिद्ध व्यक्तियों के कथन। कुछ प्रसिद्ध व्यक्ति कथन बोल करते हैं तो उससे हम उसका अर्थ अभिधा से निकाल लेते हैं, समझ में आ जाता है। तो ये पांच साधन हमारे संकेत ग्रहण के होते हैं। इसके बाद आता है हमारा दूसरा जो टॉपिक है इसका संकेत ग्रहण के बाद, वो है वाचक शब्द। वाचक शब्द के आधार क्या क्या है? तो वाचक शब्द के आधार चार माने गए हैं, जाति, द्रव्य, गुण और क्रिया। जाति से मतलब किसी भी एक जाति की चीज, जैसे नदी, पुस्तक। पुस्तक है तो एक स्पेशल हमने नाम नहीं लिया रामायण, लेकिन पुस्तक से आ, या नदी है तो नदियां बहुत सारी होती हैं, कुत्ता है तो कुत्ते बहुत सारे हैं। तो जो जातिवाचक शब्द होते हैं, एक आधार जातिवाचक शब्द हुआ। दूसरा द्रव्य। द्रव्य मतलब जिन चीजों को, जिन वस्तुओं को हम देख सकते हैं, छू छू सकते हैं, वो भी अभिधा का अर्थ उन शब्दों का भी, सॉरी, अभिधा शब्द शक्ति उन शब्दों का बोध कराती है हमें। तीसरा होता है गुण। द्रव्य की विशेषता बताने वाले गुण होते हैं, जैसे लाल कमीज, सफेद घोड़ा। तो घोड़े की विशेषता बताई, घोड़ा सफेद है। कमीज का रंग बताया, ये लाल है। तो किसी भी पदार्थ के गुण बना बताने वाला, दोष बताने वाला गुणवाचक शब्द कहलाता है। चौथा है क्रिया। किसी भी चेष्टा को करने के लिए जो विकार आता है वो क्रिया कहलाती है। जैसे पकाना, पकाने के लिए पकाएगा, पकाया, पकाता है। तो इस तरह से हमारे जो विकृत विकार आता है उसमें चेष्टा में, वो क्रिया कहलाती है। कोई भी काम करना है और उसमें विकार यानी कि उसमें रूप परिवर्तन हो जाता है। जिसे पकाएगा, पकाएगी, पकाता है, उसने पकाया, तो जब चेष्टा में रूप परिवर्तन होता है तो वो क्रिया कहलाती है। तो इस तरह से चार आधार हमारे इसके वाचक शब्दों के हो गए। इसके बाद तीसरा आता है अभिधा का क्षेत्र। अभिधा का क्षेत्र कहाँ तक है?
तो अभिधा कहाँ तक काम करती है? सबसे पहले अभिधा का क्षेत्र एक अर्थी शब्द होते हैं, जिनका केवल एक अर्थ होता है। एक अर्थ वाले शब्दों में किसी भी पाठक को, श्रोता को, छात्र को कोई भ्रम नहीं होता, कंफ्यूजन नहीं होता। जैसे अगर हमने पुस्तक शब्द कहा तो पुस्तक का एक ही अर्थ है और उसे दो दो अर्थ लगाने की या कहीं कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन कुछ अनेकार्थी शब्द भी अभिधा के क्षेत्र में आते हैं। जैसे जो श्लेष अलंकार के प्रसंग वाले शब्द होते हैं, उनमें लेखक को दोनों अर्थ अभिष्ट होते हैं, दोनों अर्थ वो व्यक्त करना चाहता है। जैसे करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाथ, महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। तो इसमें महावीर के दो अर्थ हैं। एक तो तुलसीदास मानस यानी रामचरित मानस कैसे लिखते, कैसे उसका गान करते, यदि उन्हें महावीर यानी कि हनुमान जी, भगवान हनुमान का कृपा प्रसाद उनके ऊपर नहीं होता। दूसरा यह कि तुलसीदास नाम की जब लेखक ने रचना लिखी तो यहाँ महावीर शब्द का अर्थ आ जाता है महावीर प्रसाद द्विवेदी, कि अगर महावीर प्रसाद द्विवेदी का मार्गदर्शन लेखक को नहीं मिलता तो वो तुलसीदास नाम की पुस्तक की रचना नहीं कर सकते थे। इसके बाद भी कई अनेकार्थी शब्द होते हैं और उसमें ये चुनना थोड़ा कठिन होता है कि लेखक को कौन सा शब्द, कौन शब्द का कौन सा अर्थ अभिष्ट है। उसके लिए कुछ हमारे नियम बनाए गए हैं जिनके आधार पर उसका पता लगा लेते हैं अर्थ का कि लेखक को कौन सा अर्थ अभिष्ट है। सबसे पहले इसमें हम संयोग ले सकते हैं। संयोग एक हरि शब्द है, हरि शब्द का अर्थ विष्णु होता है, शेर होता है, वानर होता है और सूर्य, सूर्य यानी सूरज भी होता है। अब अगर हम कहते हैं शंख चक्र युक्त हरि, तो शंख चक्र वानर के साथ नहीं आ सकता, शंख चक्र सूर्य के साथ भी नहीं आ सकता, शेर के साथ भी नहीं आता। तो शंख चक्र शब्द के संयोग से हम हरि का अर्थ विष्णु निकाल लेते हैं और अनुमान लगा लेते हैं कि लेखक को यहाँ सिर्फ और सिर्फ हरि का अर्थ विष्णु ही अभिष्ट है। दूसरा होता है वियोग। अगर हम ये कहें शंख चक्र वियुक्त हरि, तो यहाँ पर शंख चक्र, वही बात आती है कि शंख चक्र के बिना हरि, तो शंख चक्र के बिना हरि कौन होंगे? विष्णु। या दूसरा उदाहरण हम ले सकते हैं, नग बिन सूनी मुंदरी। तो नग के दो अर्थ होते हैं, पर्वत होता है और नग मतलब नगीना होता है। तो यहाँ नग बिन सूनी मुंदरी, मुंदरी मतलब अंगूठी। अब अंगूठी किस नग के बिना सूनी होगी? नगीना के बिना, पर्वत के बिना नहीं। तो यहाँ वियोग से हम उसका अर्थ निकाल लेते हैं नग का। तीसरा साहचर्य, साथ होने से। राम लखन दो भाई वन चले, अब राम और लखन दोनों भैया जब वन जा रहे हैं, हमें सीधा पता चल जाता है उसका अभिधा से अर्थ कि राम का अर्थ यहाँ पर दशरथ पुत्र राम से लिया गया है। लेकिन अगर इस फिर विरोध विरोध में ये कहें कि लक्ष्मण ने राम पर व्यंग बाण छोड़े। लक्ष्मण दशरथ पुत्र राम जो उनके भाई थे, उनके भक्त थे, उन पर तो व्यंग बाण नहीं छोड़ेंगे। यहाँ हमें राम का अर्थ परशुराम लगाना होगा। राम के दोनों अर्थ होते हैं परशुराम भी और दशरथ पुत्र राम भी। तो यह परशुराम पर परशुराम उसका अर्थ होगा, क्योंकि जब सीता का स्वयंवर हो रहा था, उस समय परशुराम की और लक्ष्मण की जो बातचीत हुई थी और लक्ष्मण ने उन्हें काफ़ी खरी खोटी सुनाई थी, व्यंगबाण छोड़े थे। तो विरोध से हो गया। पांचवा हम ले सकते हैं अर्थ या प्रयोजन से। भजो स्थाणु जो दुख का निवारक है तो स्थाणु के दो अर्थ होते हैं, एक शिव जी और दूसरा खंबा। अगर हम भजने की बात कर रहे हैं, उपासना की बात कर रहे हैं तो खंबे को तो उपासना, खंबे की उपासना करके तो दुख का निवारण नहीं होगा। दुख का निवारण होगा शिव जी की उपासना करने से, शिव जी का नाम भजने से। तो यहाँ हम इसका अर्थ शिव जी लगाएँगे, ना कि खंबा लगाएँगे। इससे आगे हम एक प्रसंग से या प्रकरण से भी अर्थ निकाल सकते हैं अभिधा से। जैसे एक व्यक्ति कहता है, सैंधव लाओ। तो सैंधव के दो अर्थ होते हैं, नमक भी होता है, घोड़ा भी होता है। अगर खाना खाते समय कोई व्यक्ति कहता है सैंधव लाओ तो नमक। और यदि यात्रा करते समय कहता है कि घोड़ा, सैंधव लाओ तो उसका अर्थ घोड़ा मान लिया जाएगा। सामर्थ्य से भी हम उसका अर्थ निकाल दे, इसका अभिधा से अर्थ निकालते हैं। अभिधा के क्षेत्र में अर्थ या सामर्थ्य भी। जैसे मधु पीकर मत हुई कारी कोयल तो कोयल मधु पीकर, मधु में, मधु पीकर मस्त मत हुई कारी कोयल तो यह मधु का अर्थ बसंत है, बसंत ऋतु, ना कि मदिरा या शराब। लेकिन यदि हम ये कहें दूसरे इसी में कि मधु पीकर सब मत हुए मधुशाला में तो यहाँ मधु का अर्थ ना तो शहद आएगा और ना ही बसंत ऋतु आएगी। यहाँ मधु का क्योंकि मदिरा बसंत ऋतु में सामर्थ्य होती है कोयल को मस्त करने की और मदिरा में सामर्थ्य होती है मनुष्यों को मधुशाला में मस्त करने की। तो आज का प्रकरण, आज का, आज की कक्षा यहीं तक। अगली कक्षा में फिर मिलेंगे और अगली कक्षा में लक्षणा शब्द शक्ति पर चर्चा करेंगे। और अगर कुछ भी इसमें समझ में नहीं आता है, कुछ डाउट रहता है तो व्हाट्सएप पे लिखकर या चैनल के बॉक्स में लिख, कमेंट बॉक्स में लिखकर अपनी बात पूछ सकते हैं और आपको ज़रूर ज़रूर उत्तर मिलेगा। अब मैं विदा लेती हूँ। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद अगली कक्षा तक के लिए।